Welcome back. आखिरकार आज Hisense ने Indian market में अपनी popular smart TV Hisense U6G के 55 इंच वाले वेरिएंट को लॉन्च कर दिया है, जो कि एक QLED smart TV है। और जहां तक मुझे लग रहा है कि ये स्मार्ट टीवी इस समय काफ़ी धमाकेदार ऑप्शन निकल कर आने वाली है। वेल, आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इसी नई टीवी के सारे डिटेल्स जानेंगे, जानेंगे कि इस Hisense के टीवी में आपको क्या कुछ अलग देखने मिल रहा है और क्यों ये स्मार्ट टीवी एक बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन निकल कर आने वाली है। इसी के साथ ये बिल्कुल भी रिव्यू वीडियो नहीं है। मैं जब तक किसी भी प्रोडक्ट को डिटेल में टेस्ट नहीं कर लेता तब तक मैं उसका रिव्यू नहीं करता हूँ। तो ये प्योरली एक ओपिनियन वीडियो है। मैं जस्ट आपको टीवी के स्पेसिफिकेशंस और जो मैंने इस टीवी के इंटरनेशनल वेरिएंट्स के जो रिव्यूज़ देखे हैं उनके बेसिस पर एक आइडिया देने की कोशिश करूंगा। बाकी जब टीवी आ जाएगी मार्केट में और मैं टीवी अरेंज करूंगा तब आपको एक डिटेल रिव्यू वीडियो मिल जाएगा। तो I hope सब कुछ क्लियर है। चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। बाय the way, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, इससे बहुत मोटिवेशन मिलती है। एंड चैनल पर नए हैं, स्मार्ट टीवी लेने की प्लानिंग कर रहे हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी के साथ अगर आपको अपने क्वेश्चन का आंसर यूट्यूब पर ना मिले तो आप मुझे Instagram पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आईडी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आइए चलिए वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं। अब इससे पहले कि यहाँ पर हम डायरेक्टली टीवी के बारे में बात करना शुरू करें, यहाँ पर हम थोड़ा सा ब्रांड के बारे में भी जान लेते हैं जो कि आपके लिए भी थोड़ा यूजफुल होगा। तो देखिए, Hisense ये जो ब्रांड है ये Indian market में न्यू है। लास्ट ईयर 2020 में अगस्त मंथ में Hisense ने Indian market में एंट्री करी थी अपने Hisense A71F 4K smart TVs के साथ। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंटरनेशनल मार्केट की, तो इंटरनेशनल मार्केट में Hisense एक बहुत ही बड़ा स्मार्ट टीवी ब्रांड है और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। स्पेशली मैं अगर बात करूँ यूएस या फिर कनाडा ऐसे कंट्रीज़ की, तो वहाँ पर Hisense के टीवीज़ काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। और पॉपुलर होने का रीज़न ये है कि आपको काफ़ी कम प्राइस में काफ़ी अच्छी पिक्चर क्वालिटी और काफ़ी तगड़े स्पेसिफिकेशन देखने मिल जाते हैं Hisense के इंटरनेशनल स्मार्ट टीवीज़ में। और इसी के साथ Hisense की टीवीज़ एलजी सैमसंग के कुछ टीवीज़ को भी काफ़ी तगड़ा कंपटीशन देते हैं और इस वजह से Hisense जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंडिया की, Indian market की, तो Hisense ने पहले साल में जो टीवीज़ Indian market में लॉन्च करे हैं वो अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं, आप काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन देखने मिल जाते हैं। लेकिन उन टीवीज़ में आपको वो वाली बात नहीं देखने मिलती है जिसके लिए Hisense पॉपुलर है। यानी कि जो इंटरनेशनल मार्केट में Hisense के टीवीज़ लॉन्च होते हैं वो Indian market में अब तक नहीं देखने मिल रहे थे। लेकिन अब यहाँ पर मुझे लग रहा है शुरुआत हो चुकी है और धीरे धीरे करके जो सभी टीवीज़ इंटरनेशनल मार्केट में अवेलेबल है Hisense के, वो भी अब Indian market में लॉन्च होना शुरू हो जाएंगे। और शुरुआत यहाँ पर Hisense U6G से करी गई है, जो कि Hisense की entry level QLED smart TV है। तो ये है पूरी हिस्ट्री और पूरी डिटेल जानकारी। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा आइडिया लग चुका होगा। अब बात करते हैं इस नए टीवी की। सबसे पहले यहाँ पर आपको काफ़ी थिन बेजल्स देखने मिल जाते हैं। टीवी का लुक और डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। मेटेलिक स्टैंड यहाँ पर आपको देखने मिल जाते हैं एंड लुक के मामले में तो टीवी काफ़ी अच्छी निकल कर आती है। यहाँ पर मैं और एक बात ऐड करना चाहूँगा कि फिलहाल टीवी का जो है 55 इंच वाला ही वेरिएंट लॉन्च किया गया है।
बाकी इसका 65 इंच वाला वेरिएंट फ्यूचर में लॉन्च किया जा सकता है। इस समय इस टीवी की प्राइसिंग जो है वो सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है और टीवी आपको फ्लिपकार्ट पर Big Billion Days Sale के दौरान मिलने वाला है। बात कर लेते हैं टीवी में आपको क्या कुछ स्पेसिफिकेशंस देखने मिलते हैं। तो Hisense की ये नई स्मार्ट टीवी QLED TV है। वीए पैनल यहाँ पर आपको लगा हुआ मिल जाता है। Eight bit plus F R C panel यहाँ पर यूज़ किया गया है और साथ ही साथ Hisense के इस टीवी में हमें फुल अरे Local Dimming का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, इस सेगमेंट में बहुत ही गिने चुने ऐसे टीवी है जिनमें आपको फुल अरे Local Dimming का सपोर्ट मिलता है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि टीवी में आपको जो ब्लैक कलर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा डीप देखने मिलने वाले हैं। ब्लैक आपको प्रॉपरली ब्लैक देखने मिलेगा और टीवी में कॉन्ट्रास्ट रेशो भी काफ़ी अच्छा होने वाला है, जो कि आपकी ओवरऑल व्यूइंग एक्सपीरियंस को इंप्रूव करेगा। इसी के साथ Hisense की इस टीवी में हमें 700 nits की पीक ब्राइटनेस देखने मिल जाती है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, 700 nits की पीक ब्राइटनेस मिलती है। जनरली जो बजट टीवीज होते हैं उनमें आपको 200 nits, 280 nits, 300 nits, 350 nits, 400 nits की पीक जो है ब्राइटनेस मैक्स देखने मिलती है, लेकिन इस टीवी में हमें 700 nits की पीक ब्राइटनेस देखने मिलती है। इसका मतलब ये है कि डेफिनेटली आपको टीवी में एच डी आर परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलने वाली है। फिर चाहे आप डॉल्बी विजन कंटेंट क्यों ना देखें या फिर एच डी आर कंटेंट क्यों ना देखें, और आपको डार्क सीन्स में डिटेलिंग भी काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। अब यहाँ पर मैंने टीवी को यूज़ तो नहीं किया है, लेकिन इस टीवी के स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर और जो मैंने इसके इंटरनेशनल वेरिएंट के रिव्यूज़ देखे हैं उनके बेसिस पर बोल रहा हूँ कि पिक्चर क्वालिटी आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलेगी और इस सेगमेंट में कोई और ऐसी टीवी इस समय Indian market में नहीं है जो कि आपको इतनी अच्छी पिक्चर क्वालिटी दे सकती है। हालांकि टीवी को बिना यूज़ करे ज़्यादा कुछ कहना भी सही नहीं होगा, तो जस्ट मैं यहाँ पर आपको एक आइडिया देने की कोशिश कर रहा हूँ एग्जैक्टली अच्छी है या नहीं है। जब मैं टीवी को रिव्यू करूंगा, डिटेल में टेस्ट करूंगा, तभी हम जानेंगे। लेकिन जो मैंने रिव्यूज़ वगैरह देखे हैं और जो यहाँ पर स्पेसिफिकेशन है उस हिसाब से आपको परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन मिलेगी। बाकी टीवी में आपको H D R ten Dolby Vision और H D R ten plus H L G का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है और मैं कहूँगा कि इस टीवी में ये सारे फीचर्स देना बनता है और एक्चुअल में आप यहाँ पर इनका जो इफेक्ट है वो देख पाएंगे। बाकी टीवी में आपको एम ई एम सी का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है और साथ ही साथ यहाँ पर मैं और एक पॉइंट इंक्लूड करना चाहूँगा। मुझे पता नहीं है कि ये इंडियन यूनिट में ये फीचर है या नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल वेरिएंट में बहुत से रिव्यूअर ने मेंशन किया है कि टीवी में आपको एक एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग मिल जाती है और आपको जैसे पता है कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो है वो रिफ्लेक्शन की होती है बजट टीवीज़ में। अगर सामने विंडो है और विंडो से डायरेक्ट लाइट आ रही है टीवी के ऊपर तो आपको जो है पूरा रिफ्लेक्शन देखने मिलता है, जो कि आपका पूरा व्यूइंग एक्सपीरियंस खराब करता है। लेकिन Hisense के इस टीवी में आपको एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग मिल जाती है जो कि काफ़ी हद तक रिफ्लेक्शन को जो है रिड्यूस कर देती है। अब I don't know कि ये वाला जो रिफ्लेक्शन कोटिंग है, एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग है, वो इंडियन यूनिट में है या फिर नहीं। ये जब टीवी आएगी टेस्ट करेंगे तभी कुछ बोल सकते हैं। तो ये है सारी डिटेल्स पिक्चर क्वालिटी को लेकर। पिक्चर क्वालिटी आपको नो डाउट अच्छी मिलने वाली है। बात करते हैं साउंड डिपार्टमेंट की, तो टीवी में आपको दो स्पीकर्स मिल जाते हैं, दोनों के टोटल आउटपुट यहाँ पर 24 वॉट है और आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। मेरे हिसाब से यहाँ पर 30 वॉट या फिर 40 वॉट के स्पीकर्स मिल जाते हैं तो काफ़ी अच्छी बात होती। 24 वॉट में आपको डिसेंट ऑडियो मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको अच्छा ऑडियो एक्सपीरियंस चाहिए तो डेफिनेटली आपको एक साउंड बार बाय करना पड़ेगा। टीवी में आपको एंड्रॉयड टीवी 10 देखने मिल जाता है। एंड्रॉयड टीवी 10 भी काफ़ी अच्छा है, आपको सारे एंड्रॉयड वाले फीचर्स मिल जाते हैं इंक्लूडिंग गूगल असिस्टेंट और सारे पॉपुलर ओटीटी प्लेटफॉर्म्स और क्रोम कास्ट का भी सपोर्ट आपको टीवी में मिल जाता है। टीवी में आपको 64 बिट क्वाड कोर प्रोसेसर दिया गया है और माली 470 जीपीयू मिल जाता है। मेरे हिसाब से यहाँ पर अगर जीपीयू थोड़ा सा इंप्रूव किया जाता तो काफ़ी अच्छी बात होती है, लेकिन 470 में आपको ठीक ठाक अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाती है। लेकिन आजकल जो लेटेस्ट टीवीज़ हैं वो माली जी थर्टी वन के साथ आ रहे हैं, जो कि थोड़ा सा फास्ट है और थोड़ी अच्छी ग्राफिक्स आपको प्रोवाइड कराता है। बाकी टीवी में आपको टू जी बी की रैम, सिक्सटीन जी बी की इंटरनल स्टोरेज, तीन एच डी एम आई पोर्ट, दो U S B port, dual band WiFi और ब्लूटूथ 5.0 का सपोर्ट मिल जाता है। बाकी टीवी का जो बैक पैनल है वो भी यहाँ पर दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। टीवी की जो थिकनेस है वो भी काफ़ी कम है। बात करते हैं टीवी की प्राइसिंग की, तो टीवी की प्राइसिंग यहाँ पर इस समय सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है 55 इंच वाले वेरिएंट के लिए, जो कि मेरे हिसाब से इस टीवी के लिए बिल्कुल सही प्राइस है। ना काफ़ी ज़्यादा है ना काफ़ी कम है, डिसेंट प्राइस पर ये टीवी लॉन्च करी गई है। मैं इनफैक्ट इससे ज़्यादा प्राइस एक्सपेक्ट कर रहा था बिकॉज इस समय टीवीज़ के प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा हाई चल रहे हैं, लेकिन इस टीवी की प्राइसिंग काफ़ी अच्छी रखी गई है और जो स्पेसिफिकेशन मिल रहे हैं वो काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पर। हालांकि बिना टीवी को यूज़ करे डायरेक्टली आपको रिकमेंड करना कि जाओ सीधा बाय कर लो, ये बिल्कुल सही नहीं होगा। तो मैं आपको डायरेक्टली बोल भी नहीं रहा हूँ कि जाओ सीधा बाय कर लो, लेकिन स्पेसिफिकेशन, प्राइसिंग और जो मैंने रिव्यूज़ वगैरह देखे हैं उस हिसाब से टीवी काफ़ी अच्छी लग रही है। इसी के साथ यहाँ पर बात कर लेते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर हमें नहीं देखने मिलता है। तो यहाँ पर हमें H D M I two point one port नहीं मिलता है, normal H D M I two point zero port मिलता है। आजकल सभी टीवीज़ 2.1 के साथ आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हमें 2.0 मिलता है। इसका मतलब यहाँ पर आपको ई आर्क पोर्ट नहीं मिलेगा, आर्क पोर्ट यहाँ पर आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर जो जीपीयू है वो भी अगर थोड़ा सा इंप्रूव होता तो काफ़ी अच्छी बात होती। एंड अगर साउंड की बात करें तो 24 के बजाय 30 वॉट या फिर 40 वॉट के स्पीकर्स मिल जाते हैं, तो यहाँ पर कुछ लोगों को साउंड बार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस टीवी में। ओवरऑल अगर देखा जाए इसके अलावा टीवी काफ़ी अच्छी निकल कर आती है और डेफिनेटली पिक्चर क्वालिटी में काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है। और यहाँ पर इसके अलावा मोटोरोला भी अपने नए QLED TVs को लॉन्च करने वाला है, तो वो भी देखने वाली बात होगी कि मोटोरोला में हमें क्या कुछ देखने मिलता है और कौन अच्छा निकल कर आता है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम कंपेयर करें कुछ और अदर QLED ऑप्शन से जो कि इस समय मार्केट में इस सेगमेंट में अवेलेबल है, लाइक मी QLED TV. देखिए मी QLED TV को अगर आप यहाँ पर Hisense के इस QLED TV के साथ कंपेयर करेंगे तो मी जो है वो कुछ इस लेवल पर है और जो Hisense है वो कुछ इस लेवल है। बिकॉज मी में भी आपको QLED पैनल मिल जाता है, लेकिन मी टीवी में जो ब्राइटनेस है वो हार्डली आपको 280 से लेकर 300 nits की मिलती है और इस टीवी में आपको 700 nits की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। यानी कि जो पिक्चर क्वालिटी है वो डेफिनेटली आपको Hisense में बेहतरीन मिलेगी और दोनों के टीवीज़ के पिक्चर क्वालिटी में ज़मीन आसमान का फ़र्क होने वाला है, इतना तो मैं डेफिनेटली बोल सकता हूँ। इसी के साथ इसी प्राइस रेंज में आपको one plus Q one QLED smart TV देखने मिल जाती है 55 इंच के स्क्रीन साइज के साथ, जिसमें आपको 350 nits की पीक ब्राइटनेस मिलती है। और अगर हम उससे कंपेयर करें तो डेफिनेटली Hisense में ही आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी मिलेगी। इसी के साथ इसी प्राइस रेंज में आपको सैमसंग की QLED TV मिलती है, जो कि entry level QLED smart TV है सैमसंग की तरफ से, वो है सैमसंग Q sixty A, दो हज़ार इक्कीस की लेटेस्ट टीवी है।
अब यहाँ पर अगर आप सैमसंग को Hisense के साथ कंपेयर करेंगे तो डेफिनेटली Hisense के टीवी में आपको H D R performance, picture quality काफ़ी अच्छी मिलेगी। लेकिन अगर हम बात करते हैं सैमसंग की, तो सैमसंग के जो QLED Tvs है उसमें आपको हार्डली 350 टू 400 nits की ब्राइटनेस मिलती है, तो वहाँ पर आपको पिक्चर क्वालिटी अच्छी लगेगी, no doubt H D R performance भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिलेगी। लेकिन अगर आप Hisense और सैमसंग को कंपेयर करेंगे आमने सामने रख के, तो डेफिनेटली जो Hisense है वो आपको बेहतरीन परफॉर्मेंस देगा। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं और मेंशन करना चाहूँगा कि आप सैमसंग बाय करते हैं तो आपको एक श्योरिटी मिलती है कि अगर टीवी में प्रॉब्लम होगी तो आपको सैमसंग की तरफ से काफ़ी अच्छी सर्विस मिल जाएगी। लेकिन Hisense की बात करूँ तो Hisense Indian market में न्यू है और इसकी जो सर्विस है वो उतनी ज़्यादा वेल स्टैब्लिश और उतनी अच्छी नहीं है जितना आपको सैमसंग में देखने मिलती है। तो यहाँ पर टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। I hope ये वीडियो आप सभी के लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको ये टीवी कैसी लगी ये नीचे मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।